Hello and welcome to future clicks. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम nikon Z50 की जो बेस्ट वीडियो सेटिंग्स है वो किस प्रकार से हम कैमरे के अंदर कर सकते हैं, उसकी जो भी सेटिंग्स है, चाहे वो वेडिंग्स के अंदर हो या फिर फ़ोटोशूट के अंदर हो, वहाँ पे हम किस प्रकार से बेस्ट वीडियो सेटिंग्स कर सकते हैं। इस कैमरे से अगर हम प्री वेडिंग भी शूट करते हैं वेडिंग्स के लिए, तो वहाँ पे जो स्लो मोशंस हैं वो किस प्रकार से शूट करें, तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने पर बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए और आपके जो फोटोग्राफर दोस्त हैं उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं nikon Z50 के अंदर जो बेस्ट वीडियो सेटिंग है उनकी। तो सबसे पहला जो काम अपना होता है वो होता है किसी भी कैमरे के अंदर जो एक्सपोजर ट्रायंगल की सेटिंग्स होती है, जिसके अंदर आपकी तीन सेटिंग आती है। इसमें आपका अपर्चर, शटर स्पीड और तीसरी है आपकी आईएसओ। तो इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा, आप मेरे चैनल पे एक्सपोजर ट्रायंगल का वीडियो पड़ा है, मैं लिंक में भी दे रहा हूँ आई बटन में, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इससे हम आगे बढ़ेंगे कि हमें कौन सी फाइल साइज़ है, कौन सी फ्रेम रेट है, कौन सा अपना कलर बैलेंस है, या फिर हम किस प्रकार से स्लो मोशन कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, आप कंप्लीट जब देख लेंगे तो आपको पूरा नॉलेज वीडियो बनाने का इस कैमरे से होने वाला है। दोस्तों, दूसरा कोई वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो दोस्तों चलिए करते हैं स्टार्ट। जैसा कि आपके सामने यहाँ पे कैमरे पे आई बटन दिया हुआ है, तो यहाँ से भी आप कैमरे को कंप्लीट आप ऑपरेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको न बता के आपकी जो मेन्यू है, मेन्यू के अंदर जो सेटिंग्स होती है उनके बारे में बात करूँगा। वहाँ से आप डायरेक्ट जो आई बटन में जो सेटिंग्स होती है उसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें ही आपको वहाँ पे मिलने वाली हैं। तो मैं मेन्यू के अंदर जो भी सेटिंग्स होती है वीडियो के लिए वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास रीसेट मूवी शूटिंग मेन्यू। अगर आपके पास मान लो आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आपने कैमरे में कोई छेड़खानी कर दी है, कुछ भी कर दिया है, तो आप एक बार कैमरे को रीसेट कर लीजिए, यहाँ से आपका रीसेट हो जाएगा। जो भी डिफ़ॉल्ट कैमरे की सेटिंग है वो आपको यहाँ पे दे देगा कैमरा। उसके बाद में हम कैमरे की जो भी सेटिंग्स है उसको सेट करेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं फ्रेम साइज़ या फिर फ्रेम रेट। दोस्तों, किसी भी कैमरे के अंदर वीडियो जब हम बनाते हैं तो आपको फ्रेम रेट्स का बहुत अच्छी तरह से नॉलेज होना चाहिए। इस कैमरे में आप 4K video भी शूट कर पाएंगे, HD video भी बना सकते हैं और साथ ही साथ आपको इस कैमरे में एच टी स्लो मोशन का भी इनबिल्ट ही फ्यूचर इस कैमरे में दिया गया है, इसकी भी फ्रेम रेट्स आपको इस कैमरे में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग की। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जो ऊपर वाली तीन फ्रेम रेट्स हैं, यानी thirty P, twenty five P और ट्वेंटी फोर पी, ये फ्रेम रेट्स आपको फोर के की फ्रेम रेट्स यहाँ पे दी गई है और इनका रेजुलेशन आपको यहाँ पे दिया हुआ है अड़तीस चालीस इंटू इक्कीस साठ और इनके आगे फ्रेम रेट आपको दिखाई दे रही है तीस और पच्चीस और चौबीस। तो यहाँ पे अगर आपको फोर के वीडियो हाई क्वालिटी में बनानी है तो आप थर्टी पी को सिलेक्ट करिए या फिर दूसरा ऑप्शन आप ट्वेंटी फाइव पी को भी कर सकते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या होने वाला है, आपका जो कैमरा वीडियो कैप्चर करेगा उसका जो साइज़ है, डेटा का जो साइज़ है उसमें फ़र्क पड़ने वाला है। अगर आप इस कैमरे से बेस्ट फोर के वीडियो कैप्चर करना चाहें तो आप थर्टी पी पे सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में दोस्तों आता है ninety twenty into one zero eight zero. ये जो रेजुलेशन आपको दिख रहा है ये एच डी वीडियो के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना भी यहाँ पे आपको one twenty P, hundred P, sixty P, fifty P, thirty P, twenty five P और ट्वेंटी फोर पी, ये जितने भी फ्रेम रेट आपको दिख रहे हैं यहाँ पे ये फुल एच डी वीडियो के हैं और इनका रेजुलेशन nineteen twenty into ten eighty का जो रेजुलेशन आपको मिल रहा है इसमें एच डी वीडियो में। दोस्तों वेडिंग्स के अंदर हम क्या करते हैं, वेडिंग्स की अगर वीडियोग्राफी की हम बात करें तो आपको एच डी वीडियो में ही शूट करना चाहिए और इसकी जो फ्रेम रेट है वो आप फिफ्टी या फिर थर्टी, ये दो फ्रेम रेट है, इनमें आप कैप्चर कर सकते हैं वीडियो को। फिफ्टी में आपको इसमें फ़र्क क्या होता है, फिफ्टी या फिर आप थर्टी करेंगे तो इसमें आपका डेटा है वो ज़्यादा कंज्यूम करेगा, आपके मेमोरी कार्ड जल्दी ही भर जाएंगे और, और इसके लिए आपको कैमरे के अंदर जो आपका मेमोरी कार्ड है वो आपको बड़े रखने चाहिए, सिक्सटी फोर जी बी या फिर वन ट्वेंटी एट जी बी का आपके पास मेमोरी कार्ड का ऑप्शन होना चाहिए। इससे आप लंबे टाइम तक वीडियो को कैप्चर कर पाएंगे। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं इस कैमरे में जो एच डी में आपको स्लो मोशंस की तीन फ्रेम रेट्स दी गई है उनके बारे में। दोस्तों यहाँ पे नाइनटीन ट्वेंटी इंटू टेन एट्टी का जो रेजुलेशन है इसमें आपको thirty P, twenty five P और ट्वेंटी फोर पी, ये तीन फ्रेम रेट्स आपको स्लो मोशन के लिए दिए गए हैं। यहाँ पे आप सामने आप देख सकते हैं स्लो मोशन। अब तीनों में फ़र्क क्या होने वाला है, यहाँ पे पहले में आप देख रहे हैं थर्टी पी इंटू फोर, यानी ये जो फोर टाइम है आपका वीडियो स्लो करेगा। जो एक्स फोर है ये फोर टाइम स्लो करेगा थर्टी पी फ्रेम के साथ में। और यहाँ पे जो नीचे वाला है ये ट्वेंटी पी, ये ट्वेंटी फाइव पी में, यानी पच्चीस फ्रेम रेट के साथ में आपको फोर टाइम स्लो मोशन देगा। इसके अलावा अगर हम नीचे वाले की बात करें तो ये ट्वेंटी फोर फ्रेम रेट के साथ में आपको five time slow motion video बना के देने वाला है। ये सारी जो फ्रेम रेट तीनों आप देख रहे हैं, कैमरा इनबिल्ट ये फ्रेम रेट्स हैं, यानी जब भी आप वीडियो को रिकॉर्ड कर लेंगे तो आपको स्लो मोशन वीडियो ही डायरेक्ट दिखाई देने वाला है। यानी आपको बाद में जो पोस्ट प्रोडक्शन में जैसे मान लो हम एडिटिंग करते हैं तो वहाँ पे आपको स्लो मोशन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बाद में स्लो मोशन करना है वीडियो बनाने के बाद में, तो वहाँ की जो फ्रेम रेट है वो दोस्तों इन तीनों में नहीं है। उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पे one nine nineteen twenty into ten eighty one twenty P और हंड्रेड पी। ये दो जो फाइल या फ्रेम रेट हैं ये वीडियो स्लो मोशन के लिए है। अगर आप वीडियो इन फ्रेम रेट में सेव करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, तो बाद में आप एडिटिंग सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप वीडियो को स्लो मोशन में ला सकते हैं। तो दोस्तों ये फ्रेम रेट्स आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है, सारा काम फ्रेम रेट्स का ही है वीडियो के अंदर। तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट जो आपकी सेटिंग है वो मूवी क्वालिटी। दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें आपको हाई क्वालिटी और नॉर्मल, यानी आप वीडियो को जब रिकॉर्ड करते हैं तो आप हाई क्वालिटी में रिकॉर्ड करना चाहते हैं या फिर नॉर्मली रखना चाहते हैं। तो वेडिंग्स के अंदर हम अगर यूज में लेते हैं तो हाई क्वालिटी का डेटा हमें चाहिए, तो इसको आप हाई क्वालिटी पर सिलेक्ट कर दीजिए। नेक्स्ट हम चलते हैं मूवी फाइल टाइप। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, जब हम वेडिंग्स वगैरह जो होती है उनकी अगर वीडियो कैप्चर करते हैं तो एम ओ वी फॉर्मेट में करेंगे और उसके बाद में प्रोसेस करेंगे एडिटिंग सॉफ्टवेयर के साथ में। और एम पी फोर फॉर्मेट की अगर हम बात करें तो कैमरा सारी चीज़ें अपने आप प्रोसेस करता है आपके कैमरे के अंदर और वीडियो रिकॉर्ड करके देता है। तो यहाँ पे आप जो भी आपको सूट हो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आता है आपका I S O sensitivity. तो इसकी मैं आपको यहाँ पे कुछ नहीं बताने वाला हूँ, मैंने चैनल पे इसका वीडियो भी बनाया हुआ है। नेक्स्ट हम चलते हैं वाइट बैलेंस पे। तो दोस्तों यहाँ पे वाइट बैलेंस पे भी मैंने काफ़ी वीडियोस बना दिए हैं, आप देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको यहाँ पे कुछ बता देता हूँ। जैसे मान लो आपने फोटोग्राफी के लिए कोई सेटिंग वाइट बैलेंस की सेट की है और आप चाहते हैं कि वही वाइट बैलेंस मुझे चाहिए, तो आप सेम एज फोटो सेटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास ऑटो, नेचुरल लाइट, डायरेक्ट, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है। मैं दोस्तों यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा चूज कलर टेम्परेचर। ये जो आपकी वाइट बैलेंस की सेटिंग है ये बेस्ट है। नाइन्टी नाइन परसेंट जो फोटोग्राफर्स है वो इस सेटिंग पे ही काम करते हैं, क्योंकि इससे आपको काफ़ी वेरिएशंस मिल जाते हैं वाइट बैलेंस के। यहाँ पे आप कल केल्विन की जो वैल्यू होती है वो सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास ब्रैकेटिंग का भी ऑप्शन होता है, यहाँ से भी आप कलर को चूज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं सेट पिक्चर कंट्रोल, दोस्तों ये भी बहुत अच्छी सेटिंग्स है वीडियो के लिए। अगर आप चाहते हैं कि जो फ़ोटो की सेटिंग है वही आप सेम वीडियो में रखना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास और भी ऑप्शन है जिसमें स्टैंडर्ड, नेचुरल, विविड, ये सारी चीज़ें आपके पास आ जाती है। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, हम इस कैमरे में वीडियो बनाने पर बात कर रहे हैं तो आपके पास इस कैमरे के अंदर क्रिएटिव पिक्चर कंट्रोल भी है, यानी बहुत सारे इफेक्ट आपको इस कैमरे के अंदर मिल जाएंगे। ऐसी प्रोफाइल इसमें ट्वेंटी है शायद, ट्वेंटी आपके पास क्रिएटिव स्टाइल्स इस कैमरे में मिल जाती है, जो कि आपको अलग-अलग तरह के वीडियोस बनाने में मदद करती है। बात करें हम वेडिंग्स की, तो आप स्टैंडर्ड या फिर विविड, ये जो दो पिक्चर कंट्रोल्स हैं इनमें आप काम कर सकते हैं। स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है, इनकी आप डिटेल्स भी यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिसमें आपकी quick sharp, sharpening, mid range sharpening, clarity, contrast, brightness, saturation और ह्यू, ये सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे अवेलेबल है। इससे आप इसकी वैल्यू को भी चेंज या कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो कि बाद में आपको काफ़ी मदद करती है, या फिर आप जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं उसमें ये सारी चीज़ें बहुत इफेक्ट डालती है। तो यहाँ पे आपको जैसे ब्राइटनेस का या फिर कॉन्ट्रास्ट का और सिचुएशन का, शार्पनिंग का, इनका ध्यान रखना होता है आपके वीडियो के अंदर। तो दोस्तों नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्टिव डी लाइट। तो दोस्तों इसको आपको हमेशा नॉर्मल रखना चाहिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपका जो शेडोज या हाईलाइट्स होती है उन पर इफेक्ट डालती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आप नीचे आ जाइए और यहाँ पे आपको मिलता है फोकस मोड। दोस्तों फोकस मोड क्या है, जब वीडियो हम बनाते हैं तो हम चाहते हैं कि फुल टाइम कैमरा फोकस में रहे सब्जेक्ट के ऊपर, तो ऑल टाइम जो ऑटो फोकस है इसको आपको ऑन रखना चाहिए वीडियो के अंदर। बाकी आपके पास और भी ऑप्शन है, सिंगल ऑटो फोकस, कंटिन्यूस, तो ये मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पे आपको auto focus full, full time auto focus को सिलेक्ट करना है। इसके बाद में हम आ जाते हैं जो एरिया मोड्स हैं, यानी ऑटो फोकस के जो एरिया मोड्स हैं उन पे। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, जिनमें single point, wide area small, wide area large और ऑटो एरिया ऑटो फोकस। तो मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा wide area auto focus large. इस पे आप अपना वीडियो बनाइए, क्योंकि इससे आपका क्या होगा, आप कहीं पे भी फोकस करवा सकते हैं कैमरे के ऊपर, आपकी जो स्क्रीन है वहाँ पे, जो कि हमें बहुत आसानी होती है किसी भी वीडियो को बनाने में या फिर सब्जेक्ट को फोकस में लाने के लिए। तो दोस्तों आपको वाइड एरिया ऑटो फोकस का जो लार्ज है वो आपको सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑप्टिकल वीआर, दोस्तों ये सेटिंग आपको हमेशा ऑन रखनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो आपके लेंस के अंदर जो वाइब्रेशन रिडक्शन का जो सेटिंग है वो यहाँ पे ऑन हो जाता है, जिससे अगर आपका कैमरा अगर हिलडुल रहा है तो वो कंट्रोल कर लेता है, आपके वीडियो के अंदर सेक नहीं आते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वीआर, दोस्तों ये भी वाइब्रेशन से संबंधित ही है, लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि मैं इसको जब ऑन भी कर देता हूँ तो कैमरा थोड़ा सा भी अगर हिलता है, सेक होता है, तो आपका वीडियो उसमें हिलता हुआ दिखता है, तो आप इसमें ऑन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद में चलते हैं दोस्तों माइक्रोफोन सेंसिटिविटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी वीडियो के लिए सेटिंग, क्योंकि हम चाहते हैं कि मान लो हम कैमरे की जो इनबिल्ट आपकी माइक है उसको यूज में लेना चाहते हैं या फिर एक्सटर्नल माइक को यूज में ले रहे हैं, तो यहाँ पे आपको सेट करना है ऑटो, मैनुअल या माइक्रोफोन ऑफ। और यहाँ पे जो लेवल्स हैं आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग के वो आपको सेलेक्ट करने होते हैं। आपको यहाँ पे देखना होता है कि आपकी दूरी के हिसाब से कितनी दूरी तक हम ऑडियो को कैप्चर करना चाहते हैं, तो वो सेटिंग आपको यहाँ पे करनी होती है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, सेट पिक्चर कंट्रोल में हम वापस आते हैं। यहाँ पे मैंने एक चीज़ आपको बताई नहीं, मिस कर गया। यहाँ पे आपको एक पिक्चर कंट्रोल मिल रहा है फ्लैट। दोस्तों जब हम क्या करते हैं कि वीडियो को ऐसा रिकॉर्ड करना चाहते हैं कि हम जो भी कलर्स हैं, कॉन्ट्रास्ट है या फिर जो अंदर आपकी नॉइज़ है उसको हम पोस्ट प्रोडक्शन में या एडिटिंग में हटाना चाहते हैं, तो आप इस फ्लैट प्रोफाइल को यूज में ले सकते हैं। इसमें जो कलर होते हैं बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल नॉर्मल कलर आपका वीडियो कैमरा जो है वो कैप्चर करता है, जिसको हम बाद में वीडियो या फिर एडिटिंग सॉफ्टवेयर के माध्यम से सारी सेटिंग्स आपकी जैसे सिचुएशन की है, शार्पनिंग की है या फिर जो कलर है, कलर ग्रेडिंग करनी है, वो सारी चीज़ें हम बाद में कर सकते हैं। तो आप फ्लैट में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं वीडियो को। तो दोस्तों ये सारी सेटिंग्स आप वीडियो के लिए आप कैमरे में कीजिए, उसके बाद में आपको बहुत अच्छा आपका रिजल्ट मिलने वाला है। और बात कर रहे थे हम स्टार्टिंग में वीडियो की, तो आई बटन पे जो आपको सेटिंग्स मिलती है उनकी बात कर लेते हैं। ये शॉर्टकट है, जैसे आप आई बटन को प्रेस करेंगे तो मैंने जितनी भी आपको अंदर सेटिंग्स बताई थी उनके सारे के शॉर्टकट आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। यानी पहला जो आप देख रहे हैं सेट पिक्चर कंट्रोल, इसकी हम बात करें तो वो सारी चीज़ें आ गई है, स्टैंडर्ड, विविध, नेचुरल, ये सारी। इसके साथ साथ क्रिएटिव फिल्टर्स भी आपको यहीं पे दिखाई देने वाले हैं। इसके अलावा सेकंड नंबर जो है उसकी हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो frame rate थी वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, यानी आप यहीं से डायरेक्ट ही कर सकते हैं।
जो भी फ्रेम रेट आपको चूज़ करनी थी तो ये फ्रेम रेट की सेटिंग यहाँ पे आपको डायरेक्ट ही मिल जाती है। इसके अलावा बात करें हम नेक्स्ट विंड नॉइज रिडक्शन, इसको आपको ऑन करना है। यानी अगर हम बाहर आउटडोर में वीडियो बना रहे हैं, वहाँ पे काफ़ी तेज़ हवाएं चल रही हैं, तो आपके पास माइक के अंदर जो नॉइज़ आती है उसको ये रिडक्ट कर देता है नॉइज़ को। इसके अलावा वाईफाई का कनेक्शन यहाँ पे आपको दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक वीआर आ गया, ये भी हम बात की थी। ऑटो फोकस एरिया मोड्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। इसके अलावा बात करें हम नीचे और फोकस मोड्स की, तो वो यहाँ पे आपको मिल जाता है। ऑप्टिकल वीआर भी हमने अंदर देख लिया था। इसके अलावा एक्टिव डिलाइट की सेटिंग भी अपने को मिल गई थी। मीटरिंग मोड है दोस्तों, इस पर हम एक अलग वीडियो बनाएंगे, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसके बारे में हम एक वीडियो अलग से बना देंगे जिससे आपको समझ में आ जाएगी कि मीटरिंग मोड क्या होता है कैमरे के अंदर। इसके अलावा माइक्रोफोन सेंसिटिविटी अपन ने लास्ट में वीडियो में देखा था। इसके अलावा आपको वाइट बैलेंस का ऑप्शन भी यहीं पे मिल जाता है। तो आपका कैमरा है यहीं से कंट्रोल होने वाला है, आपको मेन्यू के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं से आई बटन प्रेस कीजिए और सारी सेटिंग्स आपके सामने हो जाएगी। एक्सपोजर की सेटिंग आपको जो डायल बटन दिए गए हैं उनमें आपको मिल जाएगी, और आईएसओ की जो सेटिंग्स है वो आपको ऊपर एक बटन दिया गया है आईएसओ का, तो यहाँ से आप डायरेक्ट ही कर सकते हैं। जैसे इस बटन को प्रेस करने के बाद में हम आईएसओ की सेटिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप करके बहुत ही अच्छा वीडियो इस nikon Z50 से बना सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिए। इसी तरह के वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिलने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.